जी हां दोस्तों, सीएसके के सलामी धाकड़ बल्लेबाज ruturaj gaikwad ने इस सीजन आईपीएल 2021 के काफ़ी सुर्खियां बटोरी। आपको बता दें, आईपीएल के दूसरे हाफ में शतक लगाने वाले वह पहले बल्लेबाज भी हैं। सीएसके प्लेऑफ में क्वालिफाई कर चुकी है और पहला क्वार्टर फाइनल में दिल्ली कैपिटल्स का सामना करके वो अब फाइनल तक का सफर तय कर चुकी है, यानी कि 9वीं बार सीएसके फाइनल में पहुंची है। ऋतुराज के शानदार प्रदर्शन के साथ साथ लोग उनके पर्सनल लाइफ को लेकर काफ़ी दिलचस्पी दिखा रहे हैं। ऋतुराज को लेकर एक अफवाह ये सामने आई है कि सीएसके स्टार मराठी अभिनेत्री sayali sanjeev के साथ रिश्ते में हैं। हालांकि दोनों ने डेटिंग की अफवाहों पर कोई भी कमेंट्स नहीं किया, लेकिन सोशल मीडिया पर लोग ऋतुराज से जुड़ी हर जानकारी जानना चाहते हैं और ऋतुराज और sayali sanjeev के रिश्ते के बारे में पता लगाने में कोई कसर नहीं छोड़ दे। सयाली के बारे में आपको बताएं तो उनका जन्म 31 जनवरी 1993 में महाराष्ट्र में हुआ। उन्होंने नासिक से अपनी पढ़ाई पूरी की। उन्होंने अपना करियर एक्टिंग में बनाया और इस समय वह काफ़ी फेमस एक्ट्रेस हैं। सयाली और ऋतुराज की डेटिंग की अफवाहें तब शुरू हुई जब क्रिकेटर ने सयाली की एक तस्वीर पर कमेंट किया और अभिनेत्री ने तुरंत उसका रिप्लाई दिया। एक पोस्ट पर प्रतिक्रिया देते हुए जिसमें मॉडल अभिनेत्री को सोफे पर पोज देते हुए दिखाया गया था, ऋतुराज ने लिखा, वो मराठी अभिनेता ने कुछ दिल के इमोजी के साथ जवाब दिया। दोनों के बीच ये बातचीत फैंस के लिए ये अनुमान लगाने के लिए काफ़ी था कि वे रिश्ते में है और यहीं से मतलब एक नए जीवन की शुरुआत होती नजर आएगी। मतलब अभी से इन दोनों के बीच कुछ चल रहा है और आगे देखते हैं क्या ही कुछ होता है। लेकिन ruturaj gaikwad इस सीजन जिस तरीके से आईपीएल के फॉर्म में नजर आए हैं, सीएसके की तरफ से ओपनिंग करते हुए सबका दिल जीत लिया और अभी हाल ही में क्वालिफाइंग मुकाबले में 70 रन की जो बेहतरीन पारी खेली रॉबिन उथप्पा के साथ मिलकर जो उन्होंने एक पार्टनरशिप जमाई वो तो काबिल तारीफ वाला काम था। अब सीएसके फाइनल में है और फाइनल में इस खिलाड़ी का काम ज़्यादा बढ़ जाएगा, प्रेशर थोड़ा ज़्यादा रहेगा कि कैसे दोस्तों फाइनल में जो भी टीम आएगी वो कड़ी टीम होगी, उसका कैसे सामना करते हैं, क्या फिर से वही काम कर पाएंगे जो पूरे सीजन क्या है, देखने वाली बात होगी। लेकिन देखते हैं कि सयाली और ऋतुराज के रिश्ते पर और क्या अपडेट सामने आती है, वो जानने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर बने रहेगा हमारे साथ। Next9Sports की रिपोर्ट।